जय माता दी दोस्तों, कैसे हैं आप सभी? दोस्तों, हमारे चैनल से जुड़ने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर दें और पास में दिए गए बेल आइकन को ज़रूर प्रेस कर दें। अपना और पराया क्या है, मुझे तो बस यही पता है, जो भावनाओं को समझे वो अपना और जो भावनाओं से परे वो पराया। जो दूर रहकर भी पास हो वो अपना और जो पास रहकर भी दूर हो वो पराया। जी हाँ दोस्तों, बात कर रहे हैं वृश्चिक राशि के 12 अप्रैल 2021 राशिफल की। सबसे पहले मैं आपको बता दूं, आज आपके लिए शुभ अंक रहेगा पाँच और शुभ रंग रहेगा ग्रीन यानी कि हरा। आइए अब बात करते हैं डेली राशिफल के बारे में। दोस्तों, आज कृष्ण पक्ष की अमावस्या है, साथ ही सोमवार का दिन है, जिसकी वजह से सोमवती अमावस्या मनाई जाएगी और साल 2021 में केवल एक ही सोमवती अमावस्या पड़ने वाली है, इसलिए इस अमावस्या का महत्व और भी ज़्यादा बढ़ जाता है। सोमवती अमावस्या के दिन सुहागिन अपने पति की लंबी आयु के लिए व्रत रखती हैं, पूजा अर्चना करती हैं। साथ ही इन दिन पितरों का तर्पण करने से भी पितरों का आशीर्वाद प्राप्त होता है। सोमवती अमावस्या के दिन दान करने से घर में सुख शांति और खुशहाली आती है, संतान सुख की प्राप्ति होती है। तो आइए जानते हैं वृश्चिक राशि के जातकों के लिए आज का दिन कैसा रहेगा। दोस्तों, आज आप धार्मिक और सामाजिक कार्यों में बढ़ चढ़कर हिस्सा लेंगे। सेहत को लेकर सतर्क रहने की ज़रूरत है। अपने क्रोध पर, अपनी वाणी पर संयम रखें, नहीं तो आप विवादों में फंस सकते हैं। सेहत को लेकर थोड़े से सतर्क रहें। आज अटके हुए कार्य पूरे होंगे। आज आप कई ऐसे कार्य करेंगे जिससे समाज में आपका मान सम्मान, आपकी प्रतिष्ठा बढ़ेगी। आज धन संबंधी समस्याओं का भी समाधान होगा। कीमती सामानों की सुरक्षा आप खुद करें, किसी और के भरोसे ना बैठे रहें, नहीं तो आपका सामान चोरी होने की संभावना है। आज आप किसी ऐसे बुद्धिमान व्यक्ति से मिल सकते हैं जो आपके लिए आइडियल बन जाएगा। आज आपको अपने व्यवहार पर काबू रखना है, ज़्यादा क्रोध करने से बचना है, नहीं तो आपको कुछ बड़ा नुकसान भी हो सकता है अपने क्रोध के चलते। अपना कोई भी काम जल्दबाजी में ना करें, आपकी कोई मूल्यवान चीज़ भी गुम हो सकती है जिसको लेकर आप चिंतित रहेंगे। प्रेम संबंधी मामलों में आज का दिन सामान्य रहेगा। प्रेमी प्रेमिका एक दूसरे से मुलाकात कर सकते हैं। कुछ कामों में आपके द्वारा की गई कोशिश सफल रहेगी। दोस्तों, आज का दिन आपके लिए निवेश के कार्यों से संबंधित ठीक नहीं है। अगर आप निवेश करने की सोच रहे हैं तो कुछ समय के लिए इसे टाल दें। आज आपके लिए विशेष उपाय रहेगा कि आज आप शिवलिंग पर दूर्वा और जल अर्पित करें, आपके लिए बहुत लाभकारी रहेगा। वीडियो पसंद आए तो लाइक और शेयर कर दें, चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। धन्यवाद।